सतक की और विराट विराट को लिया अपने जनम दिन के दिनी सतक की और बढ़ते नजर आ रहे हैं स्रेस अईयर के साथ केल राहूल रन मसीन पर साथ देते नजर आ रहे हैं साथ अफरीका को विकेट की तलास ताउत अफरीका टीम सभी शक्ते आजमाती नजर आ रही है विराट लगातार सभी का सामना करते नजर आ रहे है दूसरे चोर पर केल राहूल ने भी अफरीकी गेंदबाजों की परिशान करना शुरू कर दिया है अगर बात करें केल राहूल को तो यॉंग्स ने किया आउट जियां मारको यॉंग्स ने केल राहूल को आउट कर दिया राहूल आट रन बना कर पवैलियन लोड़ गए उन्होंने इतने रन बनाने के लिए 17 गेंदे खर्च की मुस्किल में साउथ अफरीका साउथ अफरीका के इंदबाच इस मैच में काफी मुस्किल में नजर आ रहे हैं विराट कॉली अपने सतक से बारा रन दूर हैं दूसरे चोड़ पर सुर्य कुमार यादव अपनी चाप छोड़ रहे हैं बात करते हैं विराट कॉली ने लगाई 49 वी सेंचुरी कम दिन है 14 साल कहा जाए तो कम नहीं होगा भारतिय टीम 300 के करीब आ चुकी है और ये टीम इंडिया ने 300 रन का आकड़ा छू लिया विराट कॉली के साथ द्रविंद्र जड़ेजा उनका साथ दे रहे हैं उन्होंने आखिर ओवर में शांदार बैटिंग की भारत की तरफ से शांदार बले बाजी देखने को मिली विराट कॉली के सतक और श्रेशकर आयर की 37 रन की पारी की बदोलत भारत ने साथ अफरिका के सामने 327 रन का लक्षय रख दिया बात करते हैं भारत ने भारत ने शांदर बले बाजी देखने को मिल रही है विराट कोली के शतक और स्रेसकर आयर की 70 रन की पारज के बदोलत भारत ने साउथ अफरिका को 327 रन का लक्षय ऐसा रखा जिससे शाय साउथ अफरिका तोड़ी नी पाएगी देखने हैं क्या होता है बले बाजी ने किया कमाल गेंदो बाजो पर नजर भारती टीम के लिए विराट कोली ने एक शांदार यादगार पारी खेल डाली रोजी शर्मा ने धुवादार शुरुवात दिलाई तो शुरे कुमार यादा हो या रविंदर जड़े जा तो पानी बले बाजी करते हुए पारी का अल्त कर दिया और इसे के साथ हुआ टेम इंडिया की बैटिंग की एंडिंग टेम इंडिया ने पाच विकेट के नुकसान पर साउथ अफरिका के सामने 327 रन का लक्षय तो रखी दिया क्या इसे साथ अफरिका पूरा कर पाएगी मुहमद सिराज ने इस बारतिय टीम को साथ अफरिका के किला बहुत बड़ी कामयाभी दिलाई टॉप फॉर्म में चल रहे ओपन क्लिंटन डिको को सिफ पाच रन के स्कॉर पर वापस लोटने पर मजबूर कर दिया सिराज बूमरा की कसी गेंदबाजी बारतिय टीम के जस्पित बूमरा और मुहमद सिराज की जोड़ी ने एक बार फिर से विरोधी टीम के किलाफ कसी गेंदबाजी का ऐसा दवाब बनाया पाच ओवर में साथ अफरिका की टीम ने एक विकेट का बागर मैं सत्रा रनी बन पाई वो टीम बामूबा क्लीन बॉल्ड भारतिय अफ्रिका की कप्तान तेमबा बामूबा को रविंद्र जड़ेजा ने अपनी फिर्की की जाल में ऐसा फसाया कि घूमती गेंद पर वो पूरी तरह से चकमा खा गए और 11 रन के स्कॉर पर क्लीन बॉल्ड होकर वापस ही लो जोने साउथ अफ्रिका के खिलाओ भी अपना जलवा ऐसा दिखाया मौमर शामी ने एडन मालकरम को मैज 9 रन के स्कॉर पर विकेट के पीछे केल राउल के हाथों ऐसा कैच करवा दिया सब देखते रह गए यकीन नहीं हो रहा था कि वो आउट हो चुके हैं साउथ अफ्र अफ्रिका को बल्लेबाची की कमर ऐसे तोड़ दी कि वो उठी नहीं पा रहे थे साउथ अफ्रिका के मैज 40 रन के स्कॉर पर गिड़ चुकी थी रविंदर चड़ेजा ने एन्रिक क्ले क्लासिन को एक रन के स्कॉर पर आई बीडबलू कर दिया और उनकी वापसी काटिका उन्हें हाथ में थमा दिया आदी साउथ अफ्रिका टीम हो गई आउट साउथ अफ्रिका की आदे टीम 50 रन बनाने से पहले वापस लोट गई मौमा शामी ने रासी बंडर डुसेन को 13 रन के स्कॉर पर लबीडबलू वापस करने लोटने पर मजबूर कर दिया फिल्ड अ दीसरा विकेट मिला बाद ये टीम की गैनवाजी ने बावत साउथ अफ्रिका के तुफानी बल्लेवाजी क्रम पर कहर ढाया तमाम टीमों के खिलाब अब विस उकप में 300 और 300 रन ठोके प्राइविटी इस टीम ने 60 रन बनाते अपने 6 विकेट गवा दिये डैविड मिलन को 11 रन पर रविंदर जड़ेजा ने क्लिम बोल्ड कर दिया साथवा विकेट जब गिरा जड़ेजा की 34 सफलता तो मेली गई साउथ अफ्रिका की टीम की बल्लेवाजी की भी वही दशा हुई जब पहले विस्रेलंका का भारतिय गेंवाजों के आगे हुआ था रविंदर जड़ेजा ने केशव माराज को आउट करते हुए चोथा जबकि टीम के लिए साथवा विकेट निकला 66 रण के स्कोर पर टीम के साथ विकेट गिर चुके थे जड़ेजा को पांच वी सफलता मेली बात के खिलाव साउथ अफ्रिका के मुकाबले का इंतजार काफी वक्त से किया जा रहा था भारत ने पिछले 326 रण का विसाल स्कोर खड़ा किया फिर धारदार गेंदबाजी के बल पर 80 रण से पहले प्रावटी स्टीम के 9 विकेट गिरा दिये रविंदर जड़ेजा ने कस गीसो रवादा को आउट कर अपना पांच वा विकेट हासिल किया साउथ अफ्रिका 83 रण पर धेर हो गई बात ये टीम की गेंदबाजी ने एक बार फिर से ऐसा धमाका किया सुलंगा को पस्त करने के लिए साउथ अफ्रिका की खतरनाक फोर्म में चल लिए टीम को भी मैस 33 रण के स्कोर पर धीर कर दिया टीम इंडिया ने 326 रण का ऐसा स्कोर बना कर खड़ा किया कि 343 रण की बड़ी जीत दर्ज कर ली बार्द की सबसे बड़ी जीत आई से सी वर्ल्ड कप में भारतिय टीम ने धमाकेदार खेल जारी रखा साउथ अफ्रिका के किलाव 5 नौंबर को कोलकता की इंडन गार्डन में खेले गए मुकाबले में टीम इंडिया ने एक तरफाग जीत दर्ज की टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करते वे बड़े बॉय विराट कोली के सतक के दम पर 5 विकेट के नुकसान पर 326 रन का विशाल स्कोर खड़ा किया इसके बाद रविंदर जड़ा की गातक गैन बाजी के दम पर पूरी साउथ अफ्रिका की टीम के महज 83 रन पर धेर 243 रन के बड़े अंतर में मैच अपने नाम कर लिया ICC वर्ल्ड कप के भारतिय टीम के धमाकिदा खेल जा रही है भारतिय टीम टॉप पर चल रही है साउथ अफ्रिका के किलाव अब बात करते कोलकता के मोसम की जी हाँ कोलकता में दिन के समय जो तापमान है वो 33 डिगरी तक जा सकता है जाता है तो शाम को एलोड़कर 22 डिगरी हो जाता है यानि शाम के समय वोसका अफसर शुरू हो जाता है और दोपैर के समय खेलना गेंदवाजों के लिए बहुत चुटाथी पॉन होता है अब यहाँ पर मैच और स्पीनर और तेज गेंदवाज दोनों ने अच्छा परदर्शन किया स्पीनर गेंदवाज ज्यादा किफायती साबित हुए एक मैच में लक्षय का पीछा करते हुए टीम ने जित दर्श की जिसे विकेट पर भारत और साउथ अफरिका का मैच हो रहा था पीछ रिपोर्ट के वक्त रवी सास्तिरी ने इसे लेकर कहा कि एक छोर से विकेट बैटिंग के लिए अच्छा होगा जबकि दूसरी ओर से स्पिनर गेंद बाजो को मदद मिलेगी दस्टिन अफरिकानी साथ मैच जीते जबकि भारत ने साथों के साथों मैच जीते ऐसे में साउथ अफरिका भारत के लिए विज़रत को रोकना चाहता है इस विस्व कप में पहले बले बाज़ करते हैं दक्षिन अफरिकानी 428,311,399,382,357 रन बनाए यानि पांच वी बार 300 रन का प्लस पॉइंट का आगड़ा पार किया हर बार अफरिकी टीम ने 100 रन से अधिक की जीत दर्च की यानि उसकी गेन बाज़ी बहुत अच्छी है ऐसे में बारते गेन बाज़ों के लिए सबसे वड़ी चुनोती थी जो इस विस्व कप में चोके छको की बारिश कर रहे थे अफरिकी बले बाज़ों को रोक रहे थे रोईत ने का हम पहले बैटिंग करेंगे हमारा इसका पीच से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हम पहले बैटिंग करते हुए खुद को परखना चाते हैं हमारी कोशिश होगी कि इस मैच को जीत कर पॉइंट टेबल में टॉप पर बने रहे हैं हम सेमी टीम फाइनल के रूप में उतरे हमें बदला करने की कोई जरूरत नहीं है दक्षिन अफरिका की टीम ने सिर्फ एक बदला हुआ गोराल्ड कोड़ जी के स्थान पर तब्रेश समसी खेल रही है रोईत गिल ने टीम को दमदार शुरुवात दे दी दोना बैटर आते ही अक्रामक बैटिंग करते वे नजर आये थे रोईत शर्मा ने इस मैच में शानदा शुरुवात की थी रोईत ने 40 जब की गिल ने 23 की पारी खेली श्रेसकार रहय ने 77 की शानदार पारी खेली वही विराट कोली अपने जनम दिन के दिन फैंस की उमीद पर खरे उतरे वैसे फैंस जीस तरह से विराट कोली ने साथ आफरिका के किलाफ केला है तो फैंस के लिए इससे बड़ा गिफ्ट, रिटन गिफ्ट और कुछ हो ही नहीं सकता, जितना प्यार आज टीम इंडिया को मिला है, वर्ल्ड कप की केल में, और टीम इंडिया जिस तरह से अपने उदेश्य को पूरा कर पाई, उसी तरह और अपने करम को पूरा करती आ रही है, आज विराट कोली का जनम दिन पर टीम इंडिया को जो गिफ्ट मिला है, तैंक यू इसी के लिए,